नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका BRIGHT AGRO CLASSES के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं आपका जो फर्स्ट ईयर का सेमेस्टर है उसमें आपने एक कोर्स देखा होगा soil science का, उसी कोर्स की बात करने वाले हैं हम, Fundamentals Of Soil Science। यानी कि ये आपका जो फिफ्थ डीन कमेटी के हिसाब से syllabus था उसमें भी ये कोर्स था, और अभी जो लेटेस्ट जो सिक्स्थ डीन कमेटी है उस हिसाब से भी आपको उसमें भी ये syllabus देखने को मिलेगा, यानी कि ये कोर्स देखने को मिलेगा। तो उसी कोर्स की हम बात करने वाले हैं soil science की, और soil science का ये बेसिक कोर्स है, यानी कि फंडामेंटल्स की हम बात करने वाले हैं। सभी चीजें जो बेसिक चीजें होती है, कैसे सोइल का निर्माण होता है, क्या-क्या चीजें सोइल में पाई जाती है, जो रॉक्स है वो कैसे बनती है, मिनरल्स क्या होते हैं, इसके अलावा जो जितनी भी प्रक्रियाएं सोइल में देखने को मिलती है, चाहे वो फिजिकल प्रक्रिया हो, चाहे वो किसी प्रकार की बायोलॉजिकल प्रक्रिया हो, चाहे वो अदर कोई कंजर्वेशन की बात हो, यानी कि मृदा संरक्षण की बात हो, मृदा से कोई भी रिलेटेड चीज, सोइल से कोई भी रिलेटेड चीज है, उन सभी की हम बात करने वाले हैं। एक तरफ से बात करने वाले हैं। दूसरी तरफ ये दूसरी बात मैं या, आपको ये बता देता हूं कि जो पहले वाला syllabus था उसमें और अभी वाला जो syllabus है उसमें कुछ भी फर्क नहीं है। पहले वाला डिट्टो syllabus डाला है, बस ऐसे मान लो कि न्यू पैकेजिंग है और जो माल है वो पुराना ही है, यानी कि syllabus तो वो का वही है, बस उसको फिफ्थ डीन कमेटी की जगह अब सिक्स्थ डीन कमेटी बोल दिया है। कुछ सब्जेक्ट थे जिनको हटा दिया है, लेकिन soil science में हमारे कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। तो soil science हम उसी हिसाब से पढ़ने वाले हैं जैसे हम पहले वाले जो syllabus था उस हिसाब से पढ़ते थे। तो आज जो हमारा टॉपिक रहा रहेगा वो हम सोइल के फंडामेंटल्स का जो पहला टॉपिक है, यानी कि जो soil is a natural body, और साथ में जो इसके EDAPHOLOGY और जो PEDOLOGY के concept है उनकी हम बात करने वाले हैं। एक बात मैं फिर से तुम्हें बता दूं कि हम जो इससे पहले की जो हमारी क्लास थी उसमें हमने डिस्कशन किया था जो syllabus था उसके बारे में, यानी कि एक तरह का syllabus एनालिसिस का हमने वीडियो किया था, जिसमें हमने सभी जो पूरे टॉपिक्स हैं उनकी हमने बात की थी भी कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो एक बार यदि आप वो वीडियो देख के आओगे तो और अच्छा रहेगा, आपका थोड़ा बेटर एक्सपीरियंस रहेगा, क्योंकि आपको ये पता रहेगा कि हम कौन-कौन से टॉपिक हम आगे पढ़ने वाले हैं, किस हिसाब से पढ़ने वाले हैं, सारी चीजों की सूचनाएं आपको पहले ही दे दी गई थी। ठीक है, तो हम लगभग जो हमारी एक एक क्लास रहेगी वो उस हिसाब से एक एक टॉपिक को पढ़ते चलेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आने वाली है। और कहीं भी इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास जो मैटर है वो पीडीएफ में उपलब्ध है, हमारे पास पूरा मैटर यानी कि syllabus के हिसाब से पूरा मैटर है, तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और समझाने वाली चीजों की जिम्मेदारी मेरी है, पूरी चीजें आपको यानी कि ऑल टोटल जो अपना syllabus है, पॉइंट यानी कि जो चैप्टर है वो सभी चैप्टर लेसन्स के हिसाब से चैप्टर जो एक एक करके हम आपको डिटो समझाते चलेंगे, यानी कि वन बाय वन करते हुए समझाते हुए चलेंगे। तो कहीं भी इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, मतलब सिंगल डेफिनेशन भी आपको कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है, सारा यहीं से मिलेगा। और जो रिजल्ट है वो आपको देख लेना आप एग्रो ब्राइट, ये BRIGHT AGRO CLASSES पे आपको सारा रिजल्ट देखने को मिलेगा। डेमो के तौर पे आप मतलब ये संकोच मत रखना कि किसी प्रकार की कोई हमें मान लो क्वालिटी नहीं मिलेगी, क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, सारी चीजें आपको बेहतरीन से भी बेहतरीन मिलने वाली है। तो शुरुआत करते हैं, क्योंकि ज्यादा टाइम खराब नहीं करेंगे और बातें तो हम करते ही रहेंगे। स्टार्ट करते हैं भाई, हमारा soil science की बात करते हैं, ठीक है। अब क्योंकि आज पहली क्लास है और पहली क्लास में हम सारी चीजें नॉर्मली लेकर चलेंगे, यानी कि बिल्कुल फंडामेंटल से SOIL क्या होती है इससे स्टार्ट करेंगे, और SOIL के जो कंपोनेंट्स है, ब्रांचेज है, इसके अलावा EDAPHOLOGY क्या है, PEDOLOGY क्या है, कौन-कौन से वैज्ञानिकों ने क्या-क्या बताया, ये सारी बातें हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो SOIL क्या है, सीधा सा संबंध है, हम कहेंगे कि इसको हम मृदा बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? मृदा, मृदा या मृदा बोलते हैं। इसका मतलब है ये मिट्टी है। सामान्य भाषा में हम क्या कहेंगे, ये एक तरह की क्या है, मिट्टी है। तो मिट्टी का अध्ययन ही soil science है, ठीक है। soil science का, साइंस का मतलब होता है अध्ययन करना, और मिट्टी का जहां पर हम SOIL का अध्ययन कर रहे हैं उसी चीज को हम बोल रहे हैं soil science, यानी कि इसको हमने अध्ययन से, स्टडी से जोड़ दिया तो इसको एक साइंस के रूप में हमने बांट दिया है और उसको कहा है soil science. अब जो soil science शब्द है, यानी कि SOIL जो शब्द है वो लैटिन भाषा के शब्द से आया है। कहाँ से आया है? एक, क्योंकि अलग-अलग भाषाएं होती है, हमारी हिंदी भाषा है, इसके अलावा हम इंग्लिश भी बोल लेते हैं, इसके अलावा हम राजस्थानी है तो हमारी मातृभाषा राजस्थानी हो गई। इस प्रकार से हम सारी भाषाएं जो हम जानते हैं वो बोलते हैं। उसी प्रकार एक लैटिन भाषा होती है जो यूरोप की भाषा है, और वहां पर सबसे पहले, क्योंकि मिट्टी के बारे में सबसे पहले स्टार्टिंग में हम कहते हैं कि रसिया, जो अमेरिका है, इस तरह के यानी कि यूरोपियन जो देश है, वहां पर सबसे पहले मिट्टी के बारे में रिसर्च प्रारंभ हुई थी, लोगों ने जानना खोजना प्रारंभ किया। तो उसी भाषा में इस शब्द को दिया गया है SOIL। और SOIL जो लैटिन भाषा के जिस शब्द से डेराइव हुआ है, यानी कि जिससे निकला है, उसे हम बोलते हैं सोलम। क्या बोलते हैं दोस्तों? सोलम। यानी कि सोलम शब्द है मेन, जो मतलब रूट, रूट वाले शब्द की बात करें हम तो रूट जो शब्द है वो सोलम है, मुख्य शब्द, और इसी से ये SOIL बना है। इसी से क्या बना है? SOIL बना है, ठीक है। तो ये चीजें आपको देखने को मिलती है। जो सोलम शब्द है इसका मतलब होता है ग्राउंड या फ्लोर। क्या मतलब होता है दोस्तों? ग्राउंड या फ्लोर होता है, ठीक है। ग्राउंड या फ्लोर देखने को इसका जो अर्थ है वो देखने को मिलता है। फ्लोर का मतलब एक तरह से फर्श की बात कर सकते हैं हम, कह सकते हैं कि फर्श, ठीक है। तो सारी चीजें आपको पता है कि SOIL के किस भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का शब्द है। सोलम जो मुख्य शब्द था वो सोलम था, सोलम से ही SOIL शब्द बना है, और सोलम का मतलब होता है क्या? फ्लोर या फर्श या ग्राउंड भी आपको कहीं पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि अलग-अलग जो बुक्स होती है उनमें अलग-अलग चीजें मिलती है। तो ये एक इंट्रोडक्टरी पार्ट है, ठीक है। इसके अलावा हम यदि ये कहें कि जो soil science शब्द है वो soil science शब्द का तो मामला ठीक है, लेकिन हम इसके वैज्ञानिक यानी कि जो फादर हैं उनकी बात करें तो हम कहते हैं कि soil science के जो फादर हैं उनको हम डोकोचेव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डोकोचेव बोलते हैं, ठीक है। ये डोकोचेव ने सबसे पहले सॉइल पर रिसर्च प्रारंभ की थी, तो इनको हम क्या मानते हैं? फादर ऑफ soil science मानते हैं। तो ये चीजें भी आपको ध्यान में रखनी है, बेसिक चीजें हैं इसलिए सारी चीजें एक तरफ से बतानी पड़ती है। अब बात करें आपके जो टॉपिक दे रखा है वो दे रखा है कि soil is a natural body, ठीक है। पहली बात तो यही कह रखी है soil is a natural body. अब देखो इसको समझ लेते हैं एक बार, NATURAL BODY का मतलब क्या है। इतना इस शब्द पे इतना क्यों जोर दिया गया है कि यह शब्द आपके syllabus में भी शामिल किया गया है, NATURAL BODY, ठीक है। अब देखो बॉडी का मतलब होता है शरीर या मान लो कोई भाग, ठीक है। शरीर एक तरह का हम बॉडी जो मुख्य शब्द हम काम में लेते हैं वो शरीर के लिए काम में लेते हैं। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि नेचर से संबंधित बॉडी यानी कि ऐसी चीज जो प्राकृतिक है। पहली बात तो क्या है, वो प्राकृतिक है। दूसरी बात वो एक तरह का पिंड है, पिंड का मतलब बॉडी है, ठीक है, यानी कि सामान्य भाषा में एक तरह का शरीर है, यानी कि फिजिकल कोई चीज है, और वो फिजिकल किससे बनी हुई है, प्रकृति से बनी हुई है। और हम जानते हैं कि मिट्टी का जो ओरिजिन होता है यानी कि मिट्टी का जो निर्माण होता है वो एक नेचुरल प्रोसेस है, एक लंबी नेचुरल प्राकृतिक प्रोसेस है जिसके फलस्वरूप मिट्टी का निर्माण होता है। तो वही बात आपको ध्यान रखनी है, प्राकृतिक पिंड या NATURAL BODY का मतलब है मिट्टी ऐसी चीज है या ऐसी वस्तु है जो कि प्रकृति द्वारा बनी हुई है और एक लंबी प्रक्रिया के दौरान बनी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दो दिन में मिट्टी का निर्माण हो गया है, या ऐसा भी नहीं है कि किसी इंसान ने मिट्टी का निर्माण कर दिया है। मिट्टी का निर्माण एक सतत प्रक्रिया है, ये कंटिन्यू चल रही है, पहले भी चल रही थी, आज भी चल रही है और चलती रहेगी, ठीक है। और प्राकृतिक चीज है यानी कि ऑटोमेटिक प्रकृति में खुद ही चल रही है, उसको कोई जो है वो नहीं चला रहा है, यानी कि इंसान प्रभावित नहीं कर रहे हैं। हाँ, ये कह सकते हैं कि इंसानों के द्वारा ये प्रोसेस मान लो थोड़ी सी बढ़ाई जा सकती है या घटाई जा सकती है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो मुख्य प्रभाव है वो प्रकृति का ही है, प्राकृतिक चीजों से ही ये देखने को मिल रही है, ठीक है। तो NATURAL BODY का मतलब समझ लिया आपने। NATURAL BODY का मतलब क्या है? NATURAL BODY का मतलब है कि ये प्राकृतिक पिंड है, यानी कि प्रकृति में खुद ही अपने आप बनता है। अब यदि इसकी परिभाषा की बात करें, यदि हम इसके परिभाषा की बात करें तो परिभाषा हम सीधा परिभाषा बना लेंगे। एक तो हम ये कहेंगे कि जो मिट्टी है वो एक प्राकृतिक पिंड है, पहली बात तो ये कहेंगे क्या कि मिट्टी एक प्राकृतिक पिंड है तथा ये पौधों को यांत्रिक सहारा व पोषण प्रदान करती है। दो काम मुख्य इंपॉर्टेंट हम यहाँ सम्मिलित कर रहे हैं। वैसे मिट्टी के बहुत सारे काम हैं, उनकी भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन यदि हम परिभाषा की बात करें तो सीधा-सीधा हम ये कह सकते हैं कि मृदा एक प्राकृतिक पिंड है जो कि पौधों को यांत्रिक सहारा व पोषण प्रदान करती है। ठीक है, तो परिभाषा के रूप में हम कहेंगे कि क्या है, जो हमारी मृदा है वो एक प्राकृतिक पिंड है। कैसा पिंड है? प्राकृतिक पिंड है। ठीक है, दूसरी बात हम ये कहेंगे ये पौधों को पोषण प्रदान करती है। पोषण का मतलब हो गया सभी प्रकार के न्यूट्रिएंट्स, पोषण, पोषण पदार्थ देती है या मान लो पोषण देती है। ठीक है, दूसरी चीज, तीसरी चीज जो हम कहेंगे ये यांत्रिक सहारा भी प्रदान करती है। यांत्रिक सहारा का मतलब क्या हुआ? यांत्रिक सहारा यानी कि फिजिकल सपोर्ट। सपोर्ट का मतलब है पौधे को खड़ा रहने के लिए जो मजबूती प्रदान करती है वो कौन प्रदान करती है? मिट्टी ही प्रदान करती है। क्योंकि हम जानते हैं कि जो पौधे होते हैं वो पौधे किस प्रकार से मिट्टी में डटे रहते हैं, खड़े रहते हैं, इसका कारण होता है मिट्टी में उपस्थित पौधों की जड़ें। हम जानते हैं कि अलग-अलग जड़ें चारों ओर मिट्टी के कणों को पकड़ी हुई रहती है, उनके कणों में अंदर घुसी हुई रहती है। इसी के कारण हम कहते हैं कि सीधी सी बात है कि जो पौधा है वो मिट्टी में खड़ा हुआ है, इसका मुख्य कारण यही है कि मिट्टी उसको क्या कर रही है, सपोर्ट दे रही है। दूसरी बात, ये जड़ों से पोषण प्राप्त करते हैं, तो पोषण के रूप में चाहे किसी भी प्रकार के न्यूट्रिएंट हो, न्यूट्रिएंट का मतलब पोषक पदार्थ जैसे नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटास हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, इनकी बात कर ले। इसके अलावा जल, जल यानी कि पानी भी इंपॉर्टेंट है और वो भी किससे प्राप्त होता है, वो भी इसी मिट्टी से प्राप्त होता है। तो हम कहते हैं कि सभी चीजें लगभग पौधे को किससे प्राप्त हो रही है, मिट्टी से प्राप्त हो रही है। तो डेफिनेशन में भी हम इन्हीं तीनों चीजों को शामिल कर रहे हैं कि मिट्टी जो है एक प्राकृतिक पिंड है जो पौधों को पोषण प्रदान करती है तथा यांत्रिक सहारा भी देती है। ये एक सिंपल परिभाषा है जो आपको लिख के आनी है। इसके अलावा अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग परिभाषाएं दी है। ठीक है, जैसे जो डोकोचेव है उन्होंने कहा है कि मिट्टी एक प्राकृतिक पिंड है जो कि प्रकृति में अपने आप बनती है तथा अलग-अलग संस्तरों में डिवाइड हो जाती है। संस्तरों का मतलब क्या है? संस्तरों का मतलब है कि मिट्टी इस प्रकार से अलग-अलग जो लेयर्स है वो बना लेती है। जब हम सॉइल प्रोफाइल पढ़ेंगे, आपके तीसरा या चौथा टॉपिक है वो पढ़ेंगे, तब बताएंगे कि सॉइल की जो परिच्छेदिका है, मिट्टी मृदा परिच्छेदिका है वो क्या होती है और उसमें संस्तर क्या होते हैं, उनकी हम बात वहां पे करेंगे। संस्तर की बात हम कहाँ पे करेंगे, वहां पे जब हम जो मिट्टी की जो सॉइल प्रोफाइल है उस टॉपिक को पढ़ेंगे या मृदा परिच्छेदिका टॉपिक को पढ़ेंगे। ठीक है, तो उसकी बात हम वहां करेंगे। इसके अलावा बकमैन एंड ब्रेडी नाम के जो वैज्ञानिक है उन्होंने कहा कि soil is a dynamic natural body, यानी कि ये एक तरह की कैसी है, जो डायनेमिक NATURAL BODY है और उसी प्रकार से इसका भी निर्माण मुख्य रूप से जो कुछ पदार्थ है, कुछ जो पांच पदार्थ है, कारक है जिनके द्वारा मिट्टी का निर्माण होता है, ये जो सारी चीजें हैं वो किसने बताई है, इन्होंने। इसके अलावा जेनी वैज्ञानिक थे, बकमैन थे, ब्रेडी की बात हम कर ही चुके हैं, और ब्लैकमैन है, ये बहुत सारे वैज्ञानिक हैं जिन्होंने अलग-अलग बातें की हैं। आपको मुख्य रूप से एक परिभाषा ध्यान रखनी है। यदि आप वैज्ञानिक के हिसाब से परिभाषा याद करना चाहो तो उस हिसाब से कर लेना, और जनरल परिभाषा जो शॉर्ट एंड स्वीट है यानी कि सिंपल परिभाषा है वो याद करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। कोई सी भी एक परिभाषा आप याद कर सकते हो, और सेमेस्टर में आपको क्योंकि परिभाषा से संबंधित क्वेश्चन आएगा तो आप उस हिसाब से लिखकर आ सकते हो। ठीक है, तो परिभाषा की बातें कर ली, शब्दों की बातें कर ली। अब हम बातें करेंगे जो मुख्य रूप से मिट्टी का कार्य होता है उसकी बात कर लेते हैं, और मिट्टी के कुछ गुण होते हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो प्रॉपर्टीज है, मृदा गुण है, उनकी बात कर लेते हैं। मृदा के गुण। अब मृदा के गुण क्या है, तो गुणों में एक तरह से जो, जो चीजें हम सारी वहां पढ़ के आए हैं अभी उनसे संबंधित ही गुण देखने को मिलेंगे। जैसे मिट्टी क्या है, एक तरह का प्राकृतिक पिंड है, ये एक गुण हो गया, यानी कि ये प्राकृतिक चीज है, कृत्रिम नहीं है, आर्टिफिशियल नहीं बनती है, यानी कि जो कृत्रिम तौर पर यदि हम मिट्टी बनाना चाहे तो हम उसका निर्माण नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये एक क्या है, प्राकृतिक चीज है। तो हम कहेंगे कि ये प्राकृतिक पिंड है, एक तो इसकी यही विशेषता है, क्या है, प्राकृतिक पिंड है। ठीक है, दूसरा ये अलग-अलग संस्तरों में बटी होती है। किसमें बटी होती है, संस्तरों में बटी होती है, अलग-अलग संस्तरों में। संस्तरों का मतलब है कि जो इसमें लेयर्स होती है, क्योंकि हम जब ये सॉइल प्रोफाइल पढ़ेंगे तब इसकी और अच्छे से बात करेंगे। मिट्टी क्या होती है, एक तरह से लेयर्स बना लेती है। ये लेयर्स किस हिसाब से बनती है, मान लो यहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है तो ये मिट्टी आपको थोड़ी डार्क नजर आएगी। इसके अलावा यहाँ पर कोई दूसरे न्यूट्रिएंट जमे हुए हैं, ठीक है, तो वहां पे मिट्टी अलग रंग की दिखाई देगी। यहाँ पर आपको जो मिट्टी दिखाई देगी वो अलग रंग की दिखाई देगी। इसका मतलब है ऊपर से नीचे तक आने पर हमें अलग-अलग पट्टियां नजर आती है। ठीक है, और ये बताती है कि मिट्टी कितनी जो डेवलप है, मिट्टी की जो फॉर्मेशन है वो कितनी हो चुकी है। जब जहां पर मिट्टी में कम जो संस्तर है वो दिखाई देते हैं वहां पर अलग चीज, यानी कि हम ये कहते हैं कि मिट्टी का अभी प्रारंभ हुआ ही है या पूर्ण रूप से जो सॉइल प्रोफाइल है वो डेवलप नहीं हुई है। यहाँ पर यदि अधिक मात्रा में हमें डार्क रंग दिखाई देते हैं, क्लियरली ये दिखाई देता है कि अलग-अलग संस्तर है, अलग-अलग होरिजोन्स है, वहां पर हम ये कहते हैं कि हाँ मिट्टी के जो भाग है वो पूर्ण रूप से डेवलप हो चुके हैं, यानी कि जो सॉइल प्रोफाइल है वो ज्यादा पूर्ण रूप से विकसित हो चुकी है। तो ये चीजें हमें देखने को मिलती है। तो संस्तरों में बटी होती है। इसके अलावा और क्या विशेषताएं हैं, ये इसके अलग-अलग भाग होते हैं। मिट्टी के जो कंपोनेंट्स की बात करें तो अलग-अलग भाग होते हैं। इसमें मिनरल्स यानी कि खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, खनिज पदार्थ होते हैं। इसी के साथ में आपको कार्बनिक पदार्थ भी देखने को मिलेंगे, कार्बनिक पदार्थ भी देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि जो मिट्टी है उसमें जल भी पाया जाता है, 25% तक जल होता है, और लगभग आपको जो मिट्टी में देखने को मिलेगा एयर यानी कि वायु, वायु भी आपको कंपोनेंट के रूप में। तो चार मुख्य भाग होते हैं मिट्टी के। भाग का मतलब हो गया उसमें कंपोनेंट होते हैं, संगठन हो सकते हैं। इस भाग शब्द की जगह यदि हम संगठन लिखे तो ज्यादा अच्छा शब्द रहेगा हमारे लिए। तो हम लिख लेते हैं कि संगठन की बात हो रही है। संगठन का मतलब किन किन चीजों से मिलकर मिट्टी बनी हुई है। तो मिट्टी खनिज पदार्थ से बनती है, कार्बनिक पदार्थ से बनती है, जल से बनती है और वायु से बनती है। ये दोनों है, ये लगभग हम कहते हैं कि 50% भाग बनाते हैं, और ये दोनों जो है लगभग 50% भाग बनाते हैं। इनके जब हम और आगे बात करेंगे, अलग से कंपोनेंट की बात करेंगे यानी कि संगठन की बात करेंगे, तब इनको और अच्छे से क्लासिफाई करेंगे अलग-अलग चीजों में और ध्यान से पढ़ेंगे चीजों को, ठीक है। आगे यदि हम बात करें तो ये जो बायोलॉजिकल जीव है, माइक्रो सूक्ष्म जीव है, उनके लिए घर के जैसे जो है वो जगह का प्रदान करती है, यानी कि आवास का काम करती है, ठीक है। जो आगे की विशेषता है वो हम कहेंगे कि एक तरह से आवास का काम करती है, किसके लिए? सूक्ष्म जीवों के लिए, सूक्ष्म जीवों के लिए आवास का काम करती है। सिर्फ सूक्ष्म जीव नहीं बोल सकते, और भी जैसे जो बिल में रहने वाले जीव है वो मुख्य रूप से मिट्टी में ही रहते हैं। इसके अलावा जैसे चींटियां हो गई, दीमक हो गई, या मान लो जो अर्थवर्म्स होते हैं यानी कि जिसको हम बोलते हैं जो केंचुए हैं, वो इन सब के लिए भी क्या करती है, आवास का काम करती है। बाकी सूक्ष्म जीवों के रूप में बैक्टीरिया ये तो होते ही हैं, तो वो चीजें भी हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, यानी कि एक तरह से गुणों के रूप में ध्यान में रखना है कि क्या-क्या गुण होते हैं, ठीक है। इसके बाद में हम बात करेंगे कि जो मिट्टी के कार्य हैं उनकी बात कर लेते हैं एक बार। मिट्टी के क्या-क्या काम होते हैं, क्या बोलेंगे कि मिट्टी के कार्य, फंक्शन ऑफ सॉइल, सॉइल क्या काम करती है हमारे लिए, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों हम इसका अध्ययन कर रहे हैं, इतनी भी क्या ज-, जरूरी चीज है कि हम किताबों में इसको पढ़ रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, इतनी भी इसकी क्या जरूरत है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि कार्य में सबसे पहले तो हमने जैसे डेफिनेशन में डिस्कस किया था कि ये पोषक पदार्थ प्रदान करती है, इसके अलावा यांत्रिक सहारा प्रदान करती है, पौधों को जल उपलब्ध करवाती है, जो इकोलॉजिकल एक तरह का जो सिस्टम है उसको बनाए रखती है। इन सभी चीजों के रूप में हमें मिट्टी के कार्य देखने को मिलते हैं। तो हम पहला ही इंपॉर्टेंट कहेंगे कि ये पोषण क्या करती है, पोषण उपलब्ध करवाती है किसको, पौधों को, मुख्य रूप से पौधों को, बाकी और भी चीजें होती है जिनको उपलब्ध करवाती है, तो पेड़ पौधों को पोषण उपलब्ध करवाती है। दूसरी चीज, ये यांत्रिक सहारा प्रदान करती है, यांत्रिक सहारा। इसके अलावा बहुत सारे ऊर्जा के सोर्स हमें मिट्टी से ही प्राप्त होते हैं ऊर्जा के रूप में, जैसे पेट्रोलियम पदार्थ, पेट्रोलियम पदार्थ, क्योंकि हम सिर्फ मिट्टी में खेती ही नहीं करते हैं, वहां से हम पेट्रोलियम पदार्थ प्राप्त करते हैं जो कि हमारे लिए ईंधन का काम करते हैं, ऊर्जा का काम करते हैं। जैसे जितने भी प्रकार के, चाहे कोयला ले लो आप, इसके अलावा चाहे पेट्रोल डीजल, ये सब चीजें किससे प्राप्त होती है, मिट्टी से ही प्राप्त होती है। जो मिट्टी में इनके कुएं होते हैं, कुएं का मतलब प्राकृतिक सोर्स होते हैं, जिनसे इनको प्राप्त करके हम ऊर्जा के रूप में काम में लेते हैं, तो वहां भी काम में आती है। इसके अलावा मिट्टी एक प्राकृतिक संसाधन तो है ही, क्योंकि संसाधन हम किसे कहते हैं कि जो हमारे काम की चीज है, ठीक है, और प्रकृति में बनी है, तो एक तरह से प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। इसके अलावा हम कहेंगे कि ऊर्जा और यांत्रिक सहारा, पोषण और जो स्टोरेज है पानी की, जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है मिट्टी की, उसकी वजह से भी एक तरह से ये क्या करती है, पानी को होल्ड करके रखती है, ठीक है। तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी यानी कि वाटर को होल्ड करने का काम भी करती है, वाटर को रिसोर्स के रूप में काम में लेने का भी काम कौन करती है, मिट्टी ही करती है। तो ये कुछ काम है जो आपको मिट्टी के कार्य के रूप में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा भी और बहुत सारे काम होते हैं मिट्टी के, इंपॉर्टेंट काम होते हैं जिनके हम डिस्कशन अभी कर लेंगे, लेकिन ये मुख्य चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। अब दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनकी हम बात करेंगे, एक तो PEDOLOGY और एक EDAPHOLOGY। ये दो CONCEPT है जिनकी हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो PEDOLOGY और EDAPHOLOGY क्या होती है, क्योंकि आपके लिए एक तरह से नई चीजें होगी ये, तो इनको आप ध्यान से पढ़ोगे और ध्यान से सीखोगे कि दोनों चीजें है क्या। ये क्या है, हम कहते हैं कि एक तरह की अप्रोच है। अप्रोच का मतलब यदि मेरा उद्देश्य ये है कि मैं मिट्टी से खेती करना चाहता हूं, यानी कि मिट्टी से मुझे उत्पादन प्राप्त करना है क्रॉप का, क्रॉप प्रोडक्शन करना है, ठीक है। एक अन्य आदमी है जिसका उद्देश्य यह है कि वो मिट्टी का उपयोग एक बिल्डिंग बनाने के लिए करना चाहता है, यानी कि कंस्ट्रक्शन के लिए काम करना चाहता है, वो बिल्डिंग बनाना चाहता है। तो यदि मैं खेती करना चाहता हूं तो मैं मेरे हिसाब से मिट्टी को पहले देखूंगा, जैसे मेरा क्या, मेरा उद्देश्य है क्या खेती करना, तो मैं क्या करूंगा, मैं देखूंगा कि इस मिट्टी में जो कण है वो कौन-कौन से है, यानी कि कणों के आधार पर मैं उसका एक तरह से पहले क्लासिफिकेशन करूंगा। मान लो मेरे पास जो मिट्टी है वो लोमी मिट्टी है, यानी कि उसमें तीनों कण ही समान रूप से, जो क्ले के, सिल्ट के और जो मोटे कण होते हैं सैंड के, वो तीनों कण क्या है, समान रूप से उपलब्ध है। तो मैं कहूंगा मेरे पास लो, लोम मिट्टी है, इसकी जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो ठीक ठाक है, यानी कि ना ही तो ज्यादा है और ना ही कम है। इसके अलावा इसमें न्यूट्रिएंट अच्छी मात्रा में उपलब्ध है, कार्बनिक पदार्थ भी इसमें उपलब्ध है और पौधे को जो पानी है उसको होल्ड करने की कैपेसिटी भी है। इसलिए मैं कह सकता हूं कि ये मेरे लिए फसल उत्पादन करने के लिए बेस्ट है, यानी कि ठीक है। अब एक अन्य आदमी है जिस, जिसको बिल्डिंग बनानी है यहाँ पे, वो चाहेगा कि मुझे ना तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी से मतलब है, ना मुझे इसमें पोषक तत्व है या नहीं है इससे भी मतलब नहीं है। वो बिल्डिंग बनाना चाहता है तो उसको सीधा सा एक चीज से ये मतलब है कि क्या ये मिट्टी ऐसी है कि किसी बड़ी बिल्डिंग को धारण करने की क्षमता रखती है, यानी कि होल्ड कर पाएगी, या मान लो अब मैं बड़ी बिल्डिंग तो बना दूं लेकिन कुछ दिनों बाद में इस मिट्टी की वजह से उसमें क्रैक्स आ जाए या वो ढह जाए, तो उसका उद्देश्य अलग है। वो उस हिसाब से अध्ययन करेगा कि यहाँ की जो मिट्टी है उसमें जो मान लो मुख्य रूप से मिनरल्स पाए जा रहे हैं या यहाँ के जो खनिज है, यहाँ के जो दाने हैं वो किस हिसाब से है, कैसे है, तो उसका उद्देश्य अलग है। तो इसी, इन्हीं उद्देश्य से, इन्हीं अप्रोच के आधार पर मिट्टी को दो भागों में बांटा गया है। एक भाग है PEDOLOGY, क्या है, PEDOLOGY, ठीक है। एक भाग का नाम क्या है, PEDOLOGY, और दूसरा जो भाग है उसका नाम है EDAPHOLOGY, EDAPHOLOGY, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप, जो हम एग्रीकल्चर वाले हैं उनका मुख्य उद्देश्य है कि हम मिट्टी को जो अध्ययन करें वो किसके आधार पर करें, पौधे के आधार पर, यानी कि हम पौधे लगाना चाहते हैं, हम क्रॉप प्रोडक्शन लेना चाहते हैं, तो क्रॉप प्रोडक्शन लेना चाहते हैं तो हम मिट्टी का अध्ययन करना चाहते हैं किसके आधार पर, क्रॉप प्रोडक्शन के आधार पर, क्रॉप प्रोडक्शन के आधार पर, या हम कहेंगे प्लांट के रिलेशन में, टू प्लांट यानी कि पौधे के रिलेशन में, to plant relation. To plant relation का मतलब हो गया पौधों के संबंध में, क्या बोल सकता हूं मैं, पौधों के संबंध में। एक मिनट दो मुझे, मैं अभी समझाता हूं आपको सारी चीजें। देखो EDAPHOLOGY है, इसका मतलब है पौधों के संबंध में जब मिट्टी का अध्ययन किया जाता है, यानी कि कोई स्पेसिफिक पौधा है, कोई स्पेसिफिक क्रॉप है, अलग से मान लो कपास की क्रॉप है, तो क-, कपास की फसल है तो उसके लिए हम अध्ययन करेंगे कि मिट्टी चिकनी होनी चाहिए, चिकनी का मतलब उसमें क्ले के कण ज्यादा होने चाहिए, ठीक है, सिंपल सी बात है। और यदि मेरे पास जो क्रॉप है वो मक्का की है तो मैं कहूंगा कि मुझे है ना चिकनी मिट्टी से मतलब नहीं है, मेरे पास मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जिसमें मोटे दाने ज्यादा हो, यानी कि सैंड ज्यादा हो, उसमें सिल्ट ज्यादा हो और क्ले कम हो, ठीक है, क्योंकि जो मक्का है उसको एरेशन चाहिए, यानी कि उसको क्या चाहिए, ऐसी मिट्टी चाहिए जिसमें जड़ों के पास में हवा अच्छे से जाती रहे। दूसरी तरफ जो कपास है उसको ऐसी मिट्टी चाहिए जो क्या हो, उसमें पानी को होल्ड करने की क्षमता ज्यादा हो, यानी कि पानी की उपलब्धता पौधे के लिए ज्यादा हो। तो ये दोनों चीजें दोनों क्रॉप के लिए अलग-अलग है। तो जब हम क्रॉप के आधार पर मिट्टी का अध्ययन करते हैं तो उसे EDAPHOLOGY कहते हैं, या क्रॉप प्रोडक्शन के हिसाब से हम जब मिट्टी का अध्ययन करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, उसे EDAPHOLOGY बोलते हैं। ठीक है, तो आपको EDAPHOLOGY का जहां पे भी परिभाषा पूछी जाए तो सीधा सा हम कहेंगे पौधों के संबंध में जब मिट्टी का अध्ययन किया जाता है तब हम कहेंगे कि उसे EDAPHOLOGY कहते हैं। वो EDAPHOLOGY अप्रोच है, यानी कि वो उस आदमी की कौन सी मतलब अवधारणा को बताता है, उस अवधारणा को बताता है कि वो पौधे, पौधों का प्रोडक्शन लेना चाहता है, पौधे उगाना चाहता है। ठीक है, यहाँ पर बात करते हैं PEDOLOGY। अब PEDOLOGY में कुछ चीजें हैं, जैसे मान लो कोई इंसान है जो एक तरह से कोई बिल्डिंग बनाना चाहता है, या मान लो वो माइनिंग करना चाहता है, माइनिंग का मतलब समझते हो, मिनरल्स निकालना चाहता है, कोयले की खदान है उसमें से कोयला निकालना चाहता है, तो वो मिट्टी का जब अध्ययन करेगा तो उसका उद्देश्य अलग रहेगा, वो अलग हिसाब से उसे ना वाटर होल्डिंग कैपेसिटी यानी कि पानी को धारण करने की क्षमता से भी मतलब नहीं है, उसे कले के कणों से भी मतलब नहीं है, या उसे न्यूट्रिएंट से यानी कि पोषक पदार्थों से भी मतलब नहीं है। उसे मतलब है कि इस मिट्टी का जो है जेनेसिस क्या है। जेनेसिस का मतलब जब इसकी उत्पत्ति हुई थी तो उसकी उत्पत्ति कहां से हुई थी, ठीक है, उत्पत्ति से मतलब है, इसके वर्गीकरण से मतलब है, किससे मतलब है, वर्गीकरण से मतलब है, और इसके डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि आसपास में जो इसका वितरण है वो किस प्रकार का है, उसके वितरण से मतलब है। ठीक है, तो जब हम ये कहें कि जब मिट्टी का अध्ययन उसकी उत्पत्ति, उसके वर्गीकरण, उसके वितरण, इनसे संबंधित किया जाता है, तब उससे शाखा को हम PEDOLOGY बोल देते हैं। उस अप्रोच को हम क्या बोलते हैं, PEDOLOGY बोल देते हैं। तो ये चीज आपको देखने को किसमें मिलती है, ये चीज आपको PEDOLOGY में देखने को मिलती है। तो सोइल की दो अप्रोच है जो आपके किसमें दे रखी है, syllabus में दे रखी है, उन्हीं अप्रोचेज को हमने समझा है। EDAPHOLOGY का अध्ययन हम पौधों के संबंध में करते हैं और दूसरी तरफ PEDOLOGY का अध्ययन हम करते हैं उत्पत्ति, वर्गीकरण, वितरण, कहाँ से ये मिट्टी डेराई हुई है यानी कि ये मिट्टी कहाँ से आई है, इसमें जो पेरेंट मटेरियल था उसमें कौन-कौन सी रॉक्स है, कौन से मिनरल इसमें मुख्य पाए जाते हैं, इसका क्लासिफिकेशन यानी कि कौन से ऑर्डर में इसको रखा गया है, इसका वितरण यानी कि कौन से एरिया में ये पाई जाती है, ये सभी चीजें हम किस में देखते हैं, ये सभी चीजें हम PEDOLOGY में देखते हैं। तो ये अप्रोच है जो आपको देखने को मिलती है, अलग-अलग अप्रोच है। ठीक है, इसके अलावा यदि हम मिट्टी की फर्टिलिटी यानी कि जो अपनी उत्पादकता है उसके आधार पर अध्ययन करते हैं तो सॉइल फर्टिलिटी कहलाती है। यदि हम मिट्टी को उसकी फिजिकल कैपेसिटी यानी कि भौतिक स्वरूप के आधार पर अध्ययन करते हैं तो उसको सॉइल फिजिक्स बोल देते हैं। यदि हम मिट्टी को जो उन, उनमें पाए जाने वाले रसायन के आधार पर अध्ययन कर रहे हैं तो उसे सॉइल केमिस्ट्री बोल देते हैं। तो ये अलग अलग शाखाएं होती हैं जो कि बेसिक सी आपको मतलब एक तरह से पता रखनी है, ठीक है। बाकी मुख्य दो इंपॉर्टेंट अप्रोच है, इनका भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इन्हीं के हम बातें कर चुके हैं, लगभग सारी चीजें हमने कवर कर ली है जो आपका पहला टॉपिक है उसी में। अब हम एक बार आपको पीडीएफ के भी दर्शन करवा देते हैं, क्योंकि पीडीएफ आपको ऐप पे मिल जाएगी, कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है। सभी चीजें क्योंकि अच्छे अच्छा कंटेंट है और अच्छी मतलब जो लैंग्वेज है उसमें टाइप करवाया हुआ कंटेंट है, तो आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, यहीं पे सारी चीजें आपको उपलब्ध हो जाएगी, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो सिंपल सा देखो, सारी चीजें मैंने समझा दी आपको, कहाँ से आया, कौन सा शब्द था, उसका क्या मतलब था, फ्लोर था, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। नेचुरल बॉडी क्या होती है, ठीक है। त्रिविम यानी कि थ्री डी क्या होता है, थ्री डी को एक बार और समझा देता हूँ। थ्री डी का मतलब होता है दोस्तों कि मिट्टी में क्या होता है, मिट्टी में गहराई भी, भी होती है, मिट्टी में जो चौड़ाई है वो भी होती है। इसके अलावा मिट्टी को आपकी में चौड़ाई, लंबाई और गहराई तीनों चीजें देखने को मिलती है। तो जब तीनों आयाम होते हैं तो उस चीज को हम थ्री डायमेंशनल बॉडी बोलते हैं, थ्री डी बोलते हैं, ठीक है। आपने सुना भी होगा three D painting, three D building, ठीक है। तो उसी प्रकार की चीजें हैं। थ्री डी क्या है, थ्री डी सोइल का जो भाग है वो है, क्योंकि तीनों चीजें पाई जाती है उसमें। तीनों कौन कौन सी, उसमें लंबाई भी है, उसमें चौड़ाई भी है और गहराई भी है। मिट्टी में तीनों चीजें पाई जाती है, तो थ्री डायमेंशंस यानी कि तीनों आयाम इसमें विमा पाए जाते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं डेफिनेशन की। डेफिनेशन हमने अच्छे पढ़ से पढ़ ली है, बकमैन ब्रेडी के हिसाब से आपको डेफिनेशन पढ़ लेनी है। कोई सा भी एक वैज्ञानिक के हिसाब से आपको डेफिनेशन याद करनी है, या मान लो सारी कर सको तो सारी भी कर लेना। विशेषताओं की बात करें तो विशेषताएं हमने सभी देख ली है भाई, अलग अलग जो जलवायु होती है उस, उस हिसाब से इसके जो मतलब मिट्टी में जो परिवर्तन है वो देखने को मिलता है। किसी क्लाइमेट में यानी कि अलग जलवायु में अलग मिट्टी देखने को मिल सकती है। जैसे एरिड रीजन है, एरिड रीजन का मतलब जो मरुस्थलीय भाग है वहां पर मिट्टी अलग देखने को मिलती है। जहां पर पानी अधिक होता है वहां पर मिट्टी अलग देखने को मिलती है। जहां पर जो पहाड़ होते हैं वहां पर मिट्टी अलग, मैदानों में मिट्टी अलग, इसके अलावा जो नदियों का इलाका है उसमें मिट्टी अलग देखने को मिलती है। तो सारी चीजें क्लाइमेट पे डिपेंड करती है कि कहाँ की मिट्टी कैसी होगी। मृदा के कार्यों की बात करें तो ये ऊपरी भूपर्पटी है वृद्धि के लिए, यानी कि पौधों को न्यूट्रिएंट उपलब्ध करवाती है। इसके साथ में सोइल में हम फसलें उगाते हैं और फसलें जो है उसको अध्ययन करते हैं। अब यहाँ पर देख लो, EDAPHOLOGY की बात करें हम EDAPHOLOGY को हमने देख लिया है, ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, मुख्य रूप से इडेफोज जिसका मतलब क्या होता है, लोगोस का मतलब अध्ययन होता है, तो वो सारी चीजें हैं। देखो इडेफोज में आपको एक शब्द दिख रहा है, दिख रहा होगा प्लांट, प्लांट यानी कि प्लांट के संबंध में अध्ययन करते हैं, ठीक है, वही चीजें आपको सभी जो है वो बताई गई है, आपको सारी चीजें हमने समझा दी है। आगे बात करते हैं PEDOLOGY की। PEDOLOGY की भी हमने सारा डिस्कशन कर लिया है, क्या होती है PEDOLOGY, कौन कौन सी शाखाएं होती है, त्रिविम आयाम होता है, इसकी हम बातें कर चुके हैं। तो ये पीडीएफ है जो आपको, क्योंकि सारी चीजें आपको समझा दी है, एक बार ये पेडोन बता देते हैं, पेडोन के बारे में नहीं बताया। तो पेडोन क्या होता है, पेडोन वह छोटी सी छोटी यूनिट है, यानी कि वह छोटा से छोटा भाग जिसको हम मृदा बोल सकते हैं, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, मृदा, यानी कि उसमें मृदा के सभी गुण पाए जाते हैं, उस छोटे से छोटे भाग को हम पेडोन बोलते हैं, ठीक है। मृदा के सभी गुण पाए जाते हैं। मृदा के गुण क्या होते हैं, मान लो उसके तीन आयाम जो है वो दिखाई, जैसे लंबाई होता है, चौड़ाई होता है, गहराई होती है, ये चीजें दिखाई देती है। इसके साथ में हम कहते हैं मिट्टी संस्तरों में बटी होती है, ठीक है, यानी कि अलग-अलग संस्तर पाए जाते हैं, तो ये होना चाहिए। तो कुछ विशेषताएं हैं जो मिट्टी के पाई जाती है, वो सभी विशेषताएं यदि एक छोटे से एरिया में लगभग दस मीटर के एरिया में भी दिखाई दे रही है, ठीक है, तो हम कहेंगे वो क्या है, एक तरह का एक पेडोन है। और छोटे-छोटे पेडोन से मिलकर एक बड़ा खेत बन जाता है, बड़ी भूमि बन जाती है, बड़ी मिट्टी का एक क्षेत्रफल बन जाता है। तो पेडोन क्या है, एक छोटा छोटा आयतन है जो कि मिट्टी कहा जा सकता है, ठीक है, जिसे हम SOIL कह सकते हैं, उसी को क्या बोल रहे हैं, पेडोन बोल रहे हैं। तो पेडोन में वो सारी विशेषताएं होती है जो मिट्टी में होती है, ठीक है, जैसे संस्तरों में बटी होती है, बहुत सारे पेडोन मिलकर क्या बनाते हैं, पोलीपेडोन बनाते हैं। पोलीपेडोन से मिट्टी जो है आगे जाकर मिट्टियां बन जाती है। ये ब्रांचेज है, ब्रांचेज की बात करें तो यदि हम केमिकल्स का अध्ययन कर रहे हैं, यदि भौतिक चीजों का अध्ययन कर रहे हैं तो उसे मृदा भौतिकी, यदि मृदा में पाए जाने वाले रासायनिक गुणों का अध्ययन कर रहे हैं तो मृदा रसायन। इसके अलावा मृदा में जीव विज्ञान जो सूक्ष्म जीव है उनके हिसाब से अध्ययन कर रहे हैं तो मृदा जीव विज्ञान, ठीक है। इसके अलग-अलग वैज्ञानिक होते हैं, जैसे मृदा जीव विज्ञान के विनोग्रास्की होते हैं, भौतिकी की बात करें तो डेनियल होते हैं, जो मृदा केमिस्ट्री है उसकी बात करें तो थॉमस वे इसके जो है वैज्ञानिक होते हैं, मतलब फादर होते हैं। तो अलग-अलग वैज्ञानिक है जिन्होंने अलग-अलग इस, इन पर रिसर्च की थी, तो उन चीजों को हम देख चुके हैं, ठीक है। अब ये जो जेनेसिस वाला है, यानी कि मृदा की जो उत्पत्ति वाला टॉपिक है, वो आपका नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, क्योंकि एक साथ इतना करवाएंगे तो आप कहोगे कि सर ज्यादा पढ़ा दिया, तो ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे, आपको उतना ही पढ़ाएंगे जितना आप कवर कर सकते हो और एक दिन में कवर कर सकते हो। तो एक दिन में एक टॉपिक का हम लक्ष्य रखेंगे, यानी कि एक टॉपिक रोजाना कंप्लीट करवा दे तो कुछ दिनों में आपका syllabus हम कंप्लीट करवा देंगे। तो syllabus की आपको टेंशन नहीं करनी है, syllabus तो हम करवाएंगे, वो हमारा काम है, ठीक है। तो आपको तो ये ध्यान रखना है कि चीजें समझ में आ रही है और हम अच्छा पढ़ रहे हैं, ठीक है। और कोई चीज समझ में ना भी आए तो आप कमेंट करो, कमेंट हम रोज पढ़ते हैं, देखते हैं और रिप्लाई भी करते हैं। तो आप कमेंट कर दिया करो, कोई चीज नहीं समझ में आएगी तो हम आपको रिप्लाई करके बता देंगे, ठीक है। तो मिलेंगे जो नेक्स्ट क्लास है, नेक्स्ट टॉपिक है उसको लेकर, और इसकी पीडीएफ आपको ऐप पर मिल जाएगी, तो ऐप को डाउनलोड कर लेना और क्या करना, डाउनलोड करके ऐप से ये पीडीएफ डाउनलोड करके आराम से अपने नोट्स बना लेना मस्त, ठीक है। खुद खुद को अपने अपने नोट्स बनाने हैं क्योंकि आपके पास अभी टाइम है, तो आराम से नोट्स बना के और सुव्यवस्थित तरीके से अपनी स्टडी प्रारंभ कर देनी है, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।